Hello friends, welcome back to my channel. आज की वीडियो में आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही प्यारा पैटर्न जो कि लेडीज़ कार्डिगन या लेडीज़ स्वेटर में बहुत ही सुंदर लगता है और ये थोड़ा डार्क कलर है तो इसमें एकदम क्लियर आपको नहीं दिख रहा है। अगर आप इसको थोड़े से लाइट कलर में देखेंगे तो बहुत ही सुंदर लगता है और बहुत ही ईजी भी है। मैं कोशिश करती हूँ कि आपको इजी तरीके से समझ में आ जाए, फिर भी आप लोग एक दो बार वीडियो अच्छे से देखिए, उसके बाद ही इसको अप्लाई कीजिएगा। और इसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि ये स्वेटर जो मैं बना रही हूँ वो स्टेप बाय स्टेप कैसे मैंने बनाया है। तो चलिए बनाते हैं, हम पैटर्न शुरू करते हैं। और ये हैं थर्टी टू फंदे, बत्तीस फंदे ये मैंने ऐड कर रखे हैं इसमें, और दो सिलाई मैंने सीधी सीधी बना ली है। तो सबसे बड़ी और अच्छी बात यह है कि बैक साइड में कोई भी पैटर्न नहीं आएगा, बैक साइड में उल्टा ही चलता रहेगा और फ्रंट की जो रो है उसी में ही हमारा पैटर्न आएगा। तो चलिए बनाते हैं। दो फंदे हम, एक फंदा तो हमारा ऐसे ही निकाल लेंगे, एक फंदा हम उल्टा कर देंगे, ठीक है। ये सिलाई के लिए रखा है या जो पैटर्न के बाद एक्स्ट्रा बच जाते हैं वो होते हैं ये। तो यहाँ से हमारा पैटर्न शुरू होता है। छः की हम केबल बनाएंगे, छः फंदों को हम सीधा करेंगे। देखिए तीन फंदे और तीन फंदे, छह फंदों की हम केबल बनाएंगे, छह फंदे हमारे सीधे आएंगे। अब क्या करेंगे, हम धागा आगे करेंगे, धागा आगे करके दो फंदों का एक इस तरह से करेंगे, दो फंदों का एक, मतलब जाली भी बन गई, दो का एक भी हो गया। फिर एक सिंपल बनाएंगे, फिर दो फंदों का एक फिर से करेंगे और आगे करके जाली दे देंगे। और साथ में केबल के लिए छह फंदे हमने बनाने हैं, तो आगे फंदा धागा आगे करके हम जो फंदा बनाएंगे उसको हम गिन भी लेंगे केबल वाले के साथ, ठीक है। ये एक हो गया, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, ठीक है। धागा आगे किया और उसके बाद जो सीधा फंदा बनाया हमने वो केबल वाले के लिए हमने वो गिन भी लिया, एक दो तीन चार पाँच छः। फिर धागा आगे करेंगे, दो फंदों का एक करेंगे और एक सिंपल बना लेंगे, फिर दो फंदों का एक करेंगे, ठीक है। धागा आगे करेंगे, केबल वाला फंदा भी गिन लेंगे, एक दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। जिस तरह से हमने शुरू में दो उल, उल्टे मतलब एक उल्टा और वो एक ऐसे निकाल लिया था, वैसे ही ये दो उल्टे कर देंगे। ठीक है? पहला रो कंप्लीट हो गया। अब आती है हमारी दूसरी रो जो कि हमारी पूरी उल्टी आएगी। इस तरह से हम पूरा ही इसको उल्टा बना लेंगे। ये आ गए हम उल्टा हमने पैटर्न, उल्टी जो रो है वो कंप्लीट कर रही है। तो पहली रो में हमारा पैटर्न शुरू हो गया, दूसरी रो हमारी उल्टी आ गई। अब ये है तीसरी रो। एक फंदा ऐसे ही निकालेंगे और दूसरा हम बना लेंगे। अब क्या करना है हमको, छह फंदे इस तरह से निकाल लेने, ठीक है। छह फंदे निकाल लिए और तीन फंदे इस तरह से पीछे से ले लेने हैं और इस वाले नीडल से तीन फंदे आगे से ले लेने, ये देखिए। और फिर इनको एक, दो और ये तीन इसी में दे देंगे और धागा पीछे करेंगे और इनको सीधा सीधा बना लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। जो हमने अभी बताया था केबल के लिए छः फंदे, केबल हमारा बन चुका है यहाँ पे। और इसके बाद एक सीधा बना लेंगे और ये जो तीन हमारे बीच में हैं इन तीनों को एक करेंगे हम, धागा आगे करेंगे जाली के लिए और इन तीनों को इस तरह से लेंगे, इस तरह से बना लेंगे, तीन का एक, ठीक है। तो तीन का एक कर दिया तो इसका मतलब दो फंदे कम हो गए, तो एक जाली यहाँ पे दी, एक बढ़ गया, एक जाली हमने यहाँ पे दे दी, ये भी बढ़ गया, ठीक है, दो जाली। अब ये क्या है, छह फंदे हमारे फिर वही पैटर्न वाले केबल वाले आ गए हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदे हमने निकाल लिए और इस तरह से शुरू वाले फंदे इस वाली नीडल से हम इसमें ले लेंगे और दूसरे जो बाद में आएंगे तीन फंदे उनको क्या करेंगे, इस वाली नीडल में लेके इस तरह से, ये देखिए इसमें दे दिए हमने सारे फंदे। अब इनको सीधा सीधा बना लेंगे, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, ठीक है। फिर जो एक फंदा हमारा पहले जाली वाला था उसको बना लेंगे, धागा आगे करेंगे, जाली देंगे, तीन फंदों का एक कर लेंगे, इस तरह से तीन फंदों का एक कर लेंगे एक जाली ये दे दी, एक जाली यहाँ पे दे देंगे, दो फंदे हमारे बढ़ गए, साथ में घट भी गए और बढ़ भी गए। फिर आएगा पैटर्न, ये देखिए इस तरह से करेंगे और इनको इसी नीडल में ले लेंगे इस तरह से। फिर ये छः के छः हम ऐसे ही बना लेंगे और लास्ट के दो उल्टे आ जाएंगे। वैसे तो हमारी ये सेकंड रो, थर्ड रो है, लेकिन हमारा केबल कितने रो के बाद घूमेगा वो मैं बताऊंगी आपको। तो ये तीसरी रो कंप्लीट हो गई है। चौथी रो में हम क्या करेंगे, बैक साइड में तो आपको जैसे मैंने बताया कि उल्टा ही बनाना है, इस तरह से। उल्टा ही बनेगा सारा। बैक रो कंप्लीट हो गई है। ये आ गई हमारी पांचवी रो, ठीक है, चार रो कंप्लीट हो गई है। पांचवी रो एक पहला ऐसे ही ले लेंगे या बुन लेंगे, जो आपकी मर्जी। और फिर वही छह जो केबल वाले फंदे उनको प्लेन ही बनाएंगे। बहुत ही आसान है। देखिए छह वाले जो छह फंदे थे वो बना दिए मैंने। धागा आगे करेंगे, शुरू वाला ही आ जाएगा जो हमने फर्स्ट में ले रखा था, हमने जो फर्स्ट रो बनाई थी उसका ही पैटर्न आ जाएगा। धागा आगे करेंगे, दो का एक करेंगे, एक सिंपल बनाएंगे, फिर दो का एक करेंगे और धागा आगे करके एक बना लेंगे। ये देखिए मतलब दो ही जालियाँ आएंगी। ये वाला पैटर्न कंप्लीट हो चुका है। और छह हमारे, जब हम धागा आगे करेंगे तो उस धागा आगे करके जिस फंदे को हम बुनेंगे उसको भी हम केबल वाले में गिनेंगे। एक दो तीन चार पाँच छः, छः हो गए। यहाँ पे दो फंदों का एक करेंगे धागा आगे करके, क्योंकि दो फंदों का एक कर रहे तो एक जाली भी आएगी, और एक सिंपल बनाएंगे प्लेन। फिर दो फंदों का एक फिर से करेंगे और धागा आगे करके गिनेंगे केबल वाले को, एक दो तीन चार पाँच और ये छः, ठीक है। धागा आगे करके दो।
दो, तीन, चार, पाँच रो हमारी कंप्लीट हो गई है और ये है छठवां। और केबल जब हमने डाला है वो ये है चौथा, ठीक है। केबल डालने के चौथे, चौथी सिलाई है केबल डालने के बाद। और पैटर्न डाल, जब हमने शुरू पैटर्न किया था तो ये छठवीं सिलाई है। पूरा उल्टा बनाएंगे इसको। अब ये आ गई हमारी सातवीं सिलाई। एक ऐसी ले लेंगे, एक उल्टा बना लेंगे। ये शुरू के दो ऐसे ही आएंगे और केबल वाले फंदे हमारे प्लेन ही आएंगे। अभी छह फंदे प्लेन ही आएंगे हमारे, एक दो तीन चार पाँच और ये छः, ठीक है। छह फंदे प्लेन ही आएंगे। हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस वाले फंदे को बना लेंगे और धागा आगे करके तीन का एक करेंगे। एक बार दो का एक, एक सिंपल दो का एक होगा और दूसरी सिलाई में फिर एक सिंपल बनेगा और धागा आगे करके तीन का एक करके बनेगा। एक बार तो हम फंदा एक एक फंदा ही मारेंगे और एक बार क्या करेंगे, दो फंदे एक साथ करेंगे, मतलब तीन का एक कर देंगे। ये हो गया। यहाँ पे छह फंदों का केबल, एक दो तीन चार पाँच और ये छः, छह फंदों का केबल आ गया। एक प्लेन बना लेंगे क्योंकि ये तीन इकट्ठे हो रहे हैं हमारे यहाँ पे, देखो इससे भी अंदाजा आ जाएगा कि तीन को एक करना है। धागा आगे करेंगे। ये हमारी सातवीं सिलाई है, ये ले लेंगे ऐसे, धागा आगे करेंगे, एक बना लेंगे और केबल वाले फंदे एक दो तीन चार पाँच छः, छः केबल वाले फंदे, धागा आगे करके दो उल्टे। सातवीं सिलाई भी कंप्लीट हो गई हमारी। अब आएगी आठवीं। बैक साइड तो हमको कुछ भी नहीं करना, सारा हमने उल्टा ही उल्टा बनाना है इस तरह से। तो चलिए इस रो को भी मैं कंप्लीट करती हूँ। ये है पैटर्न की आठवीं रो, आठवीं सिलाई भी हमने कंप्लीट कर ली उल्टी उल्टी। अब आ रहे हम नौवे में। तो देखिए अभी हमने जब केबल बनाया था, अभी केबल बनाने का टाइम नहीं आया है, अभी बताऊंगी मैं किस, कि कब आएगा। तो ये नौवा है, हमारी नौवीं सिलाई है और केबल डालने की ये सातवीं सिलाई है।
केबल के फंदे बना लेंगे हम छः। देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। केबल के फंदे बना ले। यहाँ पे आपको समझ में आ रहा होगा, पहले यहाँ पे तीन थे तो तीन का एक कर दिया था। अब क्या है, इन दोनों को और ये सिंगल आएगा इन दोनों को। ठीक है, ये देखिए, धागा आगे करेंगे, दो का एक करेंगे, एक बीच वाला प्लेन बनाएँगे, दो का एक करेंगे और धागा आगे करेंगे। और फिर गिन लेंगे, केबल वाले फंदे को भी गिन लेंगे यहाँ साथ में। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। केबल वाले छह फंदे हमारे हो गए, देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, दो फंदे। ये जाली के, आपको दिख रहा होगा ये जाली के ऊपर आया एक फंदा, ये जाली के ऊपर आया एक फंदा और ये जाली वाला फंदा है। इन दोनों को हम एक करेंगे, धागा आगे करेंगे, दो का एक कर लेंगे और ये जो बीच वाला फंदा दिख रहा है आपको, इसको प्लेन बनाएँगे। फिर वही जाली जाली से जो फंदा बना है वो और ये नई जाली का जो फंदा बना है वो, उन दोनों को दो का एक करेंगे और धागा आगे करेंगे और केबल के छह गिनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छह। नौवीं सिलाई हमारी यहाँ पे कंप्लीट हो गई है। ये देखिए इस तरह से आएगा। अब ये है, जब हमने पैटर्न शुरू किया था तब से अगर हम पैटर्न सारे रो गिने तो ये दसवीं रो है, ठीक है, दसवीं रो हमारी कंप्लीट हो रही है। और जब हमने केबल डाला था उसकी हमारी आठवीं रो है ये। केबल जिस जो वाले रो में हम केबल डालेंगे, फंदे घुमाएँगे आगे पीछे, उसके बाद हम आठ रो कंप्लीट कर लेंगे। आठवीं रो कंप्लीट करने के बाद ही हमारा अब जाके नया केबल का पैटर्न निकलेगा। तो यहाँ पे हमने वैसे तो दसवीं सिलाई है ये, और केबल जब पड़ा था हमारा उसकी आठवीं सिलाई है, ठीक है। अब हमारा केबल पड़ेगा यहाँ पे, और केबल हमारा पहले क्यों नहीं पड़ा, क्योंकि अगर हम हमने केबल उसी रो में देनी है जहाँ पे हमारा क्या होगा, ये देखिए तीन फंदे एक साथ होंगे, तीन फंदे जहाँ पे एक साथ होंगे उसी उसी रो में हम केबल का पैटर्न डालेंगे। दो फंदे हमारे सिंपल आ गए। फिर हमारा यही जो पैटर्न केबल का पैटर्न हमने यहाँ पे जो सीखा था वही हम दोबारा बनाएँगे। छह फंदे इस तरह से निकाल लेंगे और इस सिलाई को पीछे से धीरे से तीन फंदे ले लेंगे और ये तीन फंदे इस वाली सिलाई से उठा लेंगे।
ये देखिए, और इनमें इसको ले लेंगे तीन के तीन, छह हो गए। फंदे पलटने हैं, फंदे हमको पलट लेने हैं। फिर इन छह के छह को सीधा बना लेना, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ। ठीक है, ये पलट गया है। अब देखिए यहाँ जो जाली वाला पैटर्न है वो कैसा आया है। एक सीधा बनाएंगे, धागा आगे करेंगे, तीन फंदों का एक करेंगे। इन तीन फंदों को इस तरह से एक कर लेंगे। ये देखिए, फिर धागा आगे करेंगे, एक बना लेंगे। फिर पैटर्न चेंज करेंगे हम, यहाँ पे फंदे चेंज करेंगे, छह के छह निकाल लेंगे सिलाई से और इस तरह से इनको और इस तरह से इनको ले लेंगे और इसी वाली सिलाई में ले लेंगे सारे छह के छह और इनको बना लेंगे प्लेन। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। ठीक है, फिर एक इसका भी बना लेंगे साथ में, क्योंकि हमारा तीन जाली, तीन बीच में एक हो जाएंगे, तीन का एक, तो जाली आएगी यहाँ पर। धागा आगे करेंगे, तीन फंदों को हम इन तीन फंदों को एक कर लेंगे, धागा आगे करेंगे ये। ठीक है, अब ये आएगा पैटर्न। अगर आपको लगता है कि आपसे फंदे गिर जाएंगे यहाँ पे, तो आप ये भी कर सकते हैं, ये वाली सिलाई से तीन फंदे छोड़ करके एक, दो, तीन, तीन फंदों को इस तरह से ले ले इस सिलाई में, ये देखिए, और ये पूरी सिलाई निकाल दीजिए। ये देखिए, ये ऐसे आ जाएंगे और ये पीछे के फंदे ऐसे ले लें। ऐसे भी कर सकते हैं, वैसे भी कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपके फंदे उधर वाले गिर जाएंगे तो ऐसे ही कर लीजिए आप। और इनको बना लेंगे हम। दो उल्टे आ जाएंगे। ये देखिए इस तरह से आएगा और बहुत ही सुंदर लगता है।
अगर हमको केबल जब डालते हैं हम, पहला हम पैटर्न शुरू कर देते हैं, उसके बाद उसकी दूसरी जो रो होती है उसमें हम पैटर्न इसको जो केबल है उसका पैटर्न उसके फंदे बदलते हैं, वो पैटर्न डल जाता है वहाँ पे। तो उसके बाद यहाँ पे तीन का एक हुआ, यहाँ पे डल गए। फिर एक बार तीन का एक होगा जहाँ पे हमारे डलेंगे नहीं, और यहाँ पे तीन का एक वाले में ही डलेंगे, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा कि हमारी कौन सी नाइन्थ रो में हमारा पैटर्न चेंज हो जाता है। मतलब आठ रो हमको बनानी है, उसके बाद पैटर्न हमारा चेंज हो जाएगा और उल्टी रो हमारी उल्टी बनेगी, उल्टी साइड उल्टी ही रो बनेगी हमारी। पूरी रो उल्टी कर लेंगे हम इसको कंप्लीट। इस तरह से आएगी। और तो यहाँ पे एक पैटर्न की बात करूँ मैं तो ग्यारह फंदों में आ जाता है एक पैटर्न। छह फंदों का हमारा केबल हो गया और पाँच फंदों का हमारा जाली हो गया। तो ग्यारह फंदों का एक एक पैटर्न कंप्लीट होगा, ग्यारह का एक होगा। तो ग्यारह ग्यारह के मल्टीपल में ले लीजिए आप। और लास्ट में एक्स्ट्रा ग्यारह ग्यारह करने के बाद लास्ट में मैंने क्या कर रखा है, केबल मैंने दोनों तरफ़ रखे हैं। तो ग्यारह ग्यारह के पहले तो ग्यारह ग्यारह के मल्टीपल में रखिए, उसके बाद उसमें ऐड कर दीजिए छह और, छह फंदे और, जो कि लास्ट में एक केबल और बनेगा। और उसके बाद अगर आपको किनारे में जितने भी रखने हैं, अगर आपके छह बच रहे हैं लास्ट में, ग्यारह ग्यारह के मल्टीपल में आपने फंदे रखे, उसके बाद आपने छह प्लस उसमें और कर लिए, उसके बाद भी अगर आपके छह सात आठ कितने भी बच रहे हो तो उनको किनारे पे उल्टे कर लीजिए। उल्टे का मतलब है यहाँ पे या तो सिलाई आ जाएगी या किनारे पे दो चार उल्टे भी होते हैं तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। देखिए इसमें भी मैंने क्या किया है, पहले केबल वाला पैटर्न दिया है, केबल के बाद जाली वाला तो ग्यारह फंदे, पैटर्न पैटर्न के बाद जाली वाला ग्यारह फंदे, पैटर्न पैटर्न के बाद जाली वाला ग्यारह फंदे, इस तरह से करते करते लास्ट में यहाँ पे मेरा क्या है, पैटर्न के बाद जाली वाला बन गया। उसके बाद मैंने एक पैटर्न केबल और दिया है, केबल के बाद जाली वाला बन गया हमारा, ग्यारह फंदे कंप्लीट हो गए। उसके बाद भी मैंने एक केबल दिया है जो कि हमारा इसलिए दिया है मैंने कि दोनों तरफ़ एक जैसा ही लगे, ठीक है। तो जो भी फंदे हैं इसमें, उसमें मैंने छह और दो उल्टे दो उल्टे यहाँ से दस फंदे इसमें और जोड़ दिए। तो मैं बताती हूँ आपको इसके फंदे। तो इसमें ग्यारह जो ग्यारह फंदों का मैंने एक केबल और एक जाली वाला का जो मैंने बताया था, तो इसमें नौ है, ठीक है। तो नाइन्टी नाइन नाइन्टी नाइन फंदे ये हो गए, छह फंदे इसके हो गए, निन्यानवे फंदे के बाद छह फंदे इसके हो गए, तो एक सौ पाँच फंदे हो गए। एक सौ पाँच फंदे के बाद दो फंदे यहाँ पे एक्स्ट्रा किए हैं, एक सौ छह सात सात फंदे हो गए और दो फंदे यहाँ एक्स्ट्रा किए हैं, आठ नौ नौ फंदे हो गए, ठीक है। एक सौ नौ फंदों का ये मैंने पार्ट बना रखा है, ये जो कि एक्सेल के लिए एकदम से परफेक्ट आएगा। अगर आपको डबल एक्सेल बनाना है तो इसमें आप एक पैटर्न, एक केबल और एक जाली जोड़ दीजिए, मतलब 109 में आप 11 फंदे और जोड़ दीजिए तो आपके 120 फंदे हो जाएँगे। और अगर आपको एल साइज में बनाना है तो 109 फंदे में आप 11 फंदे कम कर दीजिए, तो इसी तरह से ये बनेगा। तो ये पैटर्न आपके समझ में आ गया होगा और मैं आपको बताऊँगी आपको, ये मैंने बता दिया किस तरह से बैठाना है, इसमें इसी तरह से बैठाना है। और आगे के पार्ट में मैं बताऊँगी आपको केबल मैं कैसे बैठाती हूँ। तो ये इस ये वाला पैटर्न आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, और नए हैं मेरे चैनल पे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.